अस्सलाम वालेकुम बच्चों, वेलकम बैक टू अपना टीचर यूट्यूब चैनल। मैं हूं आप लोगों की Statistics टीचर Firza Wasim। इस वीडियो में मैं आज आप लोगों के सामने probability के म्यूचुअली और not mutually exclusive के, याद रहे यहाँ कंडीशनल probability नहीं बोली, उसके लिए मैं एक स्पेसिफिक पर्टिकुलर एक अलग वीडियो बनाऊंगी, ठीक है, वो इसके बाद आएगी। इस वीडियो में जो हम करने जा रहे हैं, दो क्वेश्चन एक ऐसे करवाऊंगी जो कि एक वर्ड प्रॉब्लम का क्वेश्चन है कि वर्ड प्रॉब्लम जब आती है और उसमें आपको प्रोबेबिलिटीज बताते हैं जहाँ पे जज करना होता है म्यूचुअली एंड नॉन म्यूचुअली, ठीक है। तो इन दोनों इवेंट्स में हम यहाँ पर फोकस कर रहे हैं। और दूसरा एक क्वेश्चन हम यहाँ पे ये करेंगे जिसमें टेबल के थ्रू हम पता लगाते हैं और फिर उसकी प्रोबेबिलिटीज निकालते हैं। अमूमन बच्चों को इन दोनों चीज़ों में ही बड़ा मसला होता है, पूछा कुछ जाता है, लगा कुछ देते हैं वो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को बगैर किसी टाइम को वेस्ट कर। तो बच्चों देखो यहाँ पे मैंने सवाल लिखा है, क्या कह रहा है आपसे ये सवाल, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आता है आपके पास लाजमी, देख लेना आप लोग फाइव इयर्स में। क्या कह रहे हैं यहाँ पे कि real estate ads suggest that 64% of homes, 64% of homes for sale have garages, 21% have swimming pools and 17% have both features. What is the probability that a home for sale has a pool or a garage? अब देखो नहीं समझ में आया होगा, थोड़ा सा सर पे से गुजरा होगा, अब थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन इसकी सुन लो क्या है ये कि एक रियल एस्टेट एड्स यानी कि कोई एक एजेंसी है, ठीक है, एड्स एजेंसी है, और उन्होंने क्या सजेस्ट किया है कि भाई 64% घर ऐसे हैं जहां पर गैराजेस हैं, ठीक है, मैं हाईलाइट कर देती हूँ, और 21% घर ऐसे हैं जहां पर क्या है, स्विमिंग पूल है, ठीक, और 17% ऐसे हैं जहां पे बोथ है। तो देखो मैं इसको लिखूंगी किस तरीके से, पहले तो इसका लिखने का तरीका देख लो। अगर गैराजेस की बात करते हैं तो फॉर एग्जांपल एक इवेंट ऐसा जिसको मैंने जी सपोज कर लिया और वो इवेंट को जो है मैंने ये बना दिया कि 64% क्या है हमारे पास। अच्छा, अब 64% को 64% लिखूं या प्रोपोर्शन में लिखूं, जैसे 0.64, वो एक ही बात है, ठीक है, कोई मसला नहीं है, बस वो मल्टीप्लाई हुआ है हंड्रेड से। तो यहाँ पे जैसे 64% है तो ये जी हो गया, यानी गैराजेस है। स्विमिंग पूल जिस घरों में है तो उसको मैं ले लेती हूँ एस पी करके ले लिया मैंने, ठीक है, तो ये 21% है और एक ऐसे जो कि 17% है, that means के बोथ, ठीक है, तो बोथ जो हो जाएगा आपका वो क्या हो जाएगा 17%। अब देखो अब प्रोबेबिलिटीज की फॉर्म में हमें लिखना है, ठीक है, गैराजेस है तो लेट सपोज मैंने क्या कर लिया इसको, क्योंकि probability इन्होंने ऑलरेडी क्या की है दी हुई है। देखो probability बेसिकली होती क्या है, इधर देख लो P equals to M over N। तो ये N क्या होता है, आपका जो टोटल होता है, और ये जो M होता है ना, ये होता है एक तरीके से समझ लो कि पॉसिबिलिटीज, नंबर ऑफ पॉसिबिलिटीज, या फिर अगर नॉर्मल प्रोपोर्शन के लिहाज से समझो तो ये जैसे आपके obtain marks divided by total marks होते हैं, ठीक है। तो जो प्रोपोर्शन होती है ना वो आपकी probability ही होती है, यानी इतने में से इतना, उसको मल्टीप्लाई करा देते हो आप हंड्रेड से, ठीक है। तो बेसिकली probability क्या होती है आपकी, ये होती है, ठीक। सो, इसको मैंने क्या सपोज कर लिया, probability ऑफ जी, ठीक है, तो ये इसकी probability हो गई, और यहाँ मैंने सपोज कर लिया probability ऑफ स्विमिंग पूल, यानी ऐसे घर जो कि क्या है, जहाँ स्विमिंग पूल है। और बोथ पे मैंने क्या सपोज कर लिया, अब देखो जब बोथ की बात आती है तो इसका मतलब क्या है कि कॉमन पार्ट बोल रहे हैं, यानी ऐसे घर जहाँ पे स्विमिंग पूल भी है और गैराजेस भी है। तो देखो यहाँ पे मैंने क्या लिखा, किधर गया भाई, हाँ ये यानी गैराजेस का, और इंटरसेक्शन क्या आ गया मेरे पास, एस पी, ठीक है। तो एक तरीके से हमने एक अच्छा सा अपना डाटा बना लिया यहाँ पे, ठीक। आगे देखो क्या बात हो रही है कि भाई what is the probability that home a home for sale has a pool और अ गैराज, ठीक है। तो यहाँ पे पूल और गैराज की यानी क्या probability है कि बताओ कि अगर एक अगर घर है तो वो क्या probability है कि वो उसके अंदर स्विमिंग पूल भी हो और गैराज भी हो। तो देखो सबसे पहले हमेशा मैंने पिछले वीडियोस में भी बताया, पहले क्या देखो, कॉन्सेप्ट देखो। कॉन्सेप्ट का मतलब क्या है, कॉन्सेप्ट आपसे लॉजिकली क्या बोल रहा है, भाई घर जब बड़े बड़े घर होते हैं उसके अंदर स्विमिंग पूल होता है, तो क्या ऐसा है कि स्विमिंग पूल है और गैराज नहीं होता? यानी दोनों पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं कि स्विमिंग पूल भी हो सकता है और गैराज भी हो सकता है। तो देखो जब एक वक्त में दो चीजें आ सकती हैं तो ये इवेंट कौन सा हुआ, यानी ये जो सवाल है ये टोटल सवाल कौन सा हुआ, कौन सा कॉन्सेप्ट दे रहा है, ये not mutually exclusive का कॉन्सेप्ट दे रहा है जहां पर एक वक्त में दो चीजें आ सकती हैं। मेरे ख्याल से ये वाली बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। फिर हमें क्या देखना है, देखो कॉन्सेप्ट यहाँ मैं लिख लेती हूँ आप लोगों के लिए। पहली चीज हमने क्या देखी, देखो फर्स्ट चीज जो हम देखेंगे वो देखेंगे, यहाँ लिख देती हूँ कॉन्सेप्ट, ठीक है। कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट देखने के बाद क्या देखोगे कि भाई ये और है ये एंड है, यानी आपका जो सेकंड पॉइंट होगा ना वो होगा कि ये और है या फिर एंड है, ये देखना है। तो देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर और गिवन है, ठीक है। और और एंड से क्या पता लगाओगे कि भाई ये इंटरसेक्शन है या यूनियन है, गौर से समझना है इस चीज को। अब थर्ड पार्ट यानी आपने क्या देखा कि भाई इंटरसेक्शन या फिर यूनियन, यानी आपने इसका पता लगाया। तो हम सबको पता है जब और होता है तो यहाँ क्या होता है, यूनियन इस्तेमाल होता है। तो देखो अब एक चेन बन गई। अब आपने क्या सजेस्ट किया कि भाई अगर ये यूनियन है, ये सजेस्ट कर लिया यूनियन है, तो यहाँ पर not mutually exclusive के यूनियन का फॉर्मूला लगेगा। और यकीन कीजिए हर क्वेश्चन के अंदर आपके तीन स्टेप्स यही यूज हो रहे हैं। अगर इन तीन स्टेप्स को फॉलो करोगे तभी आप हर क्वेश्चन के म्यूचुअली नॉन म्यूचुअली के कर सकते हो, इवन दो के कंडीशनल प्रोबेबिलिटीज भी बहुत आराम से कर सकते हो, ठीक है। तो देखो अब क्या हुआ, अब मैं इसको इस तरह कर देती हूँ। अब यहाँ पर मैंने सिंपली क्या किया, फॉर्मूला लगाया, और फॉर्मूला मेरा कौन सा है, देखो अब मैं डायरेक्ट लगा रही हूँ NOT MUTUALLY EXCLUSIVE का यूनियन का फॉर्मूला, यानी ये हो जाएगा आपके पास probability ऑफ, अब हमारे पास इवेंट क्या थे, ये देखो जी और एस पी, ठीक, तो मैं ये इवेंट्स ही डायरेक्ट उठा रही हूँ, यानी जी और ये हो गया यूनियन और ये हो गया एस पी, ठीक है, यूनियन के साथ क्या आएगा, probability ऑफ जी, यानी गैराज की probability, कि क्या probability है कि घर में सिर्फ गैराज हो, तो ये इसकी probability है, प्लस क्या probability है कि वो घर जिनके अंदर स्विमिंग पूल है, तो इसकी probability क्या हो गई, ये हो गई। अच्छा, मैंने क्या बताया था इससे पहले कि माइनस कर देंगे क्या इसके कॉमन पार्ट से। अब ये क्या है, इसका फॉर्मूला ही है ऑलरेडी, तो देखो यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ, आई गेस शायद वहाँ पे स्पेस का मसला है, तो माइनस किया मैंने, ठीक है, और आगे लिखा probability of G intersection S P, ठीक है। अब सिंपली आपको क्या करना है, देखो सारी चीजें दी हुई हैं, अब आपको पुट करना है, जस्ट पुट करोगे क्या, ये क्या था आपका 64%। अच्छा अब मैं देखो 0.64 लिख लूँ, ठीक है, 0.21 लिख लूँ, 0.17 लिख लूँ, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आपसे रिस्ट्रिक्शन लगाई हुई है कि भाई probability बताओ लेकिन परसेंटेज की फॉर्म में, ठीक है, तो चाहे मतलब आप एज इट इज भी रख सकते हो, लेकिन जो फाइनल आंसर होगा वो परसेंटेज में देना, ठीक है। अगर कुछ नहीं कहा तो कोई मसला नहीं है। तो मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, एज इट इज ऐसे ही लिख देती हूँ, बल्कि एक मिनट ही ऐसे ही लिख देती हूँ, ठीक है। तो प्लस ये हो गया आपके पास 0.21 और माइनस कर दिया आपने इसके कॉमन पार्ट से, जो क्या है आपका 0.17। तो देखो ये आपका बन जाता है 0.68 और इसको मैंने क्या कर दिया, मल्टीप्लाई बाय 100 कर दिया, तो उस लिहाज से ये आपका बन गया 60, उसके लिहाज से आपका बना है 68%, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका आंसर हो गया। आई होप यू सी ये जो है क्वेश्चन आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ आएगा। अब हम बढ़ेंगे कौन से क्वेश्चन की तरफ, जहाँ पे टेबल की फॉर्म आती है, वहां से कैसे निकलेगी probability.